हाई गाईस विल्कम टू बैक मैं चानल मैं पियंका आज हम बनाएंगे आलू फ्राठा आलू फ्राठा बनाने के लिए पहले आलू को उबाल लेंगे फिर छिल लेंगे छिलने के बाद इसे मैस कर लेंगे तो आप मैसर कभी इस्तिमाल कर सकते हैं मैस करने के लिए और आलू प्राठा हम सबको पसंद होता और बहुत ही टेस्टी बनाएंगे कुछ अलग तरीके से बनाएंगे और आलो फ्राठा का नाम सुनते हैं मुह में पानी आने लगता है तो वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेले जो भी खाना होता नहीं स्वाधिश्ट बनता है इस लम सषो का तेल ही इस्तिमाल करते हैं इसमें चमज जीरा जीरा जीसी है चटक दिया गया था फिर डाल दिया अध्रक लैसन का पेश्ट और इसम wichtig नदिये थे feeling बनेगा इसलिए पहले मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक मसाले से बिल्कुल अच्छी से पहोतक भून रहा है और मसाले से हलका हलका तेल भी रूलिज हो रहा है तो पेब डाल देंगे सृधनि सार नमक कर चाब बनाते हैं और बिना मसाला को भूने भी आलू का फ्राठा बनाते हैं उससे भी बहुत टेश्टी बनता है अगर उसका वीडियो आपको देखना है तो मुझे नीचे कोमेंट में जरूर बताइएगा और इस सारे मसाले को अच्छे से भूल लेते हैं बहुत बार डाल देंगे हर्णे कटा हूआ, यहारा फ्रेस धन्या और प्याज तो यहारा फ्रेस भी देखन और वह बनता है, यह कोई gosh लेते हैं वह स्परूब लेते हैं तो सबको डालने के बाद अच्छे से इस्तमाल करेंगे और इसके बाद सारे आलू को डालने के बाद अच्छे से भूनेंगे दो मिनोट तक ताकि जो भी मसाला जो है आलू में अच्छे से भून जाए और हमारा मसाला जो है आलू का बहुत ही टेश्टी बनके तयार होगे तो इसलिए आपको भूनना और आप दे तो फूटने लगता है तो उस तरीके से अगर में बनाते हैं तो इसका साहिए आप अलू को ठंडा होने दीजिए अलो को फीलिंग को उसके बाद बनाइएगा तो ऐसा नहीं होगा कि आलू जब ठंडा होता है तो और भी ज्यादा सक्त होता है तो इससे जो हमारा आलू का जो फ्राटा बनाते हैं पूरी जो भी आप बोलते हैं वो फूटता नहीं है और गरम गरम में बनाते हैं तो आलू जो है बहुत ज्यादा नरम होता है हलका सा गिला भी होता है इसके वज़े से आलू को फ्राटा है वो फूटने लगता है तो दीखें हमारा जो आलू का फिलिंग है बहुत अच्छे से भून गया है अब इसे गैस को बन करके ठंडा होने देंगे पांच मिनिट के लिए पांच मिनिट ठंडा होने के बाद फिर से बनाएंगे आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगता है अगर मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आता है और आप लोग इतना सारा मुझे प्यार शपोर्ट देते हैं तो उमीद करते हैं कि आगे भी आप लोग मुझे इतना ही प्यार और शपोर्ट दीजिएगा और मेरे चैनल को जाधा ज़धा सेर करिए सुस्क्राइब करिए फिरेंड और फेमडी के साथ तो पहले आंटा को उगुत लेते हैं आलू को फीलिंग को ठंडा उने देते हैं उसको तब तक तक से च्रेसिफी बनके क्रेंची बनके तीयार होगा। और मेरे घर में सबको ज्यादा आलू का फ्राटा एदम जला हुआ पसंद आता है क्रंची लगता है तो इसलिए थोड़ा सा देसी घी डाल नहीं है आपके पास देसी घी नहीं है तो आप सर्सो का तेल भी दो से तिन चमच इसमें डाल सकते है ताकि आंटा जो हमारा अजबको फ्राटा बिल्कुल पतला होते हैं इस त stipریगे से एपको अलू को भरने में कंजूसी नहीं करने आप को आलू को फ्राटा में जियादा आलू ही नहीं होता है तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा अलू का फ्राटा भर्ली जो भर वनते हैं मेरे घर वालो को इसी तर के से हम कछटमा कर देंगा अलका सा औरलका सा हनकी हांत १ं ज्यान है न हम प्रेस करें तो अलू को फट के लिए यां वाक। तावा चड़ा रखे हैं और हलका मिडियम फ्लेम पे तावा को गरम होने देंगे और जिसे निए गरम हो जाएगा उसके बाद फिर सरस्तु का तेल इसके लगा देंगे और फिर से आलो को फराटा डालके से शेक लेंगे और जिसे एक साइड से गुल्डन ब्राउंड हो आज कमें डिसे इसधन बाद इसके ऊक्पान अंडल लगा देंगे देशी घी जगह पर आप जो भी पसंड करते उलगा सकते वर इसके बाद इसके दूसरी स्रेट से पल्टी करोंगे औंडन नीं बखलगा सकते अगा रिकल की पर डिया फिया पक्रशे से लिए इसे तरीके से आलुकवारःः बना रहें बनाने के लिए जादा ही बनाते हैं झालो बनने बले पाले हिसमां बनाना है दो आलो को नाई जब दिखा देते हैं इसको फिर से दूसरी चैट्स पलटी चाहिए करें प्रेसा देसी घी लगा के दोनों साइट से सेखेंगे और बहुत ही टेस्टी आलो को फ्राटा बनके त्यार हो जाएगा तो खाएं पीजी और इंज्वाई करें इसे सोस के साथ गृन च मेरे घर में सबको पसंदेब इस तरीके से अलो का फराटा हलका सा ज़्यादा इसे हम जला के बना रहें आप इसे कम जलाके बनाएगा अगर आपको घर वालों को नहीं पसंदे तो तो चलिए मिलते हैं